गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारे हीरो जैंग ने अपने ट्रायल के सेकंड लेवल को पार कर और लॉर्ड सू को काफी अच्छे से सबक सिखा अपने ट्रायल से बाहर आ गया था। पर यह देखकर कियान को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है। पर वहीं हमने दूसरी तरफ यह भी देखा था कि एल्डर जू डाओ को मिस निंगयूडी के बारे में सब कुछ पता चल गया था कि वो यहाँ अपनी ब्रेक थ्रू करने वाली है, इसलिए मैं उसे यहाँ ऐसा करने बिल्कुल भी नहीं दूंगा। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में जैंग को पैलेस मास्टर के साथ उनके फ्लाइंग शिप में देखते हैं, तभी वहाँ पैलेस मास्टर जैंग से कह रही होती है कि तुम अपनी स्पेस लॉ के ट्रायल के दूसरे लेवल को समझ चुके हो, तुम एक काफी टैलेंटेड पर्सन हो। अब यह सुन जैंग कहता है कि पैलेस मास्टर, मैं चाहता हूँ कि मैं तुरंत ही अगले किसी ट्रायल में जाकर उसे भी पास कर लूँ ताकि मुझे जल्दी से जल्दी ट्रू ड्रैगन ब्लड मिल पाए। अब यह सुन पैलेस मास्टर कहती है कि अगर तुम सोल ट्रायल के सेकंड लेवल को पास कर लो तो तुम यहाँ हमारे लॉन्ग युवान पैलेस के डिसाइपल बन जाओगे, फिर मैं तुम्हें इनाम के तौर पर ट्रू ड्रैगन ब्लड दूंगी। अब यह सुन जैंग कहता है आखिर में सोल ट्रायल क्या है? इस पर पैलेस मास्टर तुरंत ही जैंग के सिर को टच कर उसके अंदर से उसकी सोल को बाहर निकाल किसी और ही जगह में भेज देती है, जिसके बाद पैलेस मास्टर भी अपनी सोल फॉर्म के साथ वहाँ पर आ जाती है और जैंग को इसके बारे में बताते हुए कहती है कि सोल कल्टीवेशन टोटल सेवन लेवल की होती है, जिसमें से अगर हम लो लेवल से हाई लेवल की बात करें तो battle soul realm, clone soul realm, silver soul realm, golden soul realm, divine soul realm, true god soul realm और लास्ट में सोल ऑफ अदर वर्ल्ड्स होते हैं। पर ये सभी कल्टीवेशन लेवल काफी ज्यादा हार्ड होते हैं। पर वहीं अगर तुम बैटल सोल रियल्म में पहुंच जाते हो तो तुम अपनी सोल को फिजिकल फॉर्म में भेजकर दूसरे लोगों से फाइट भी कर सकते हो। अब इतना कहते ही हम वहाँ देखते हैं कि वो सभी सोल बॉडी से एक एक कर जैंग से फाइट करना स्टार्ट कर देती है, जहां जैंग भी उसके अटैक को ब्लॉक करते हुए अपने मन में सोचते हुए कह रहा होता है कि अगर मैं अपनी फिजिकल बॉडी, ट्रू एसेंस और सोल तीनों को अगर एक साथ ही कल्टीवेट करता हूँ तो मेरी बॉडी यहाँ पहले से और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएगी। जिसके बाद पैलेस मास्टर उन सभी सोल बॉडी को यहाँ से गायब कर देती है और फिर से जैंग के पास आ उसके सिर को टच कर कहती है कि तुम्हारी सोल तो यहाँ काफी ज्यादा स्पेशल है। इस पर जैंग कहता है शायद ऐसा इसलिए है क्योंकि मैंने यहाँ एक सोल टेक्निक को प्रैक्टिस कर रखा हुआ है, इसलिए हो सकता है कि उस वजह से मेरी सोल यहाँ इम्प्रूव हो गई हो। अब यह सुन पैलेस मास्टर कहती है कि मुझे नहीं लगता कि इस वजह से तुम्हारी सोल यहाँ स्पेशल है, शायद इसके पीछे कोई और ही वजह है। अब इतना कहते ही पैलेस मास्टर जैंग की सोल को वापस से उसकी बॉडी के अंदर ले आती है और खुद की भी सोल को, जिसके बाद वो वहाँ जैंग से कहती है कि अगर तुम अपनी सोल ट्रायल में बैटल सोल रियल्म को ब्रेक थ्रू कर लेते हो तो तुम यहाँ इस ट्रायल में पास हो जाओगे। जिसके बाद पैलेस मास्टर अपने पास वाली गर्ल से कहती है कि तुम जैंग को उसके सोल ट्रायल में लेकर जाओ। तभी वो गर्ल वहाँ जैंग को लेकर उस ड्रैगन टावर की तरफ यहाँ से आगे बढ़ने लगती है, जहाँ यह सब ऊपर से पैलेस मास्टर भी देख रही होती है। पर तभी इधर जैसे ही Zhang soul trial dragon tower के पास पहुँचता है, वैसे ही उससे काफी तेज घुर्राने की आवाज बाहर आ जाती है, जिस वजह से जैंग वहाँ खुद को संभाल नहीं पाता। अब यह देखकर वो गर्ल वहाँ जैंग को अपनी पावर की मदद से संभालते हुए कहती है कि इस ट्रायल में तुम्हें यहाँ एक ऐसे बीस्ट का सामना करना होगा जो यहाँ पहले हजारों लोगों को मार उनकी सोल को अपने अंदर ले चुका है। हालांकि हमारे पैलेस मास्टर ने उसे पकड़कर यहाँ कैद कर दिया है, पर फिर भी उसकी सोल पावर काफी ज्यादा खतरनाक है। अब यह सुन जैंग कहता है क्या अभी जो यहाँ पर आवाज आई थी वो उस बीस्ट की सोल अटैक थी। इस पर वो गर्ल वहाँ कहती है कि हाँ ये उसकी ही आवाज थी। ऊपर से इस ट्रायल के अंदर काफी सारे लेवल्स हैं और वहाँ पर कुछ स्पिरिचुअल लैम्प शील्ड भी हैं जो उस बीस्ट के सोल अटैक को वहाँ डिफेंड कर सकते हैं। पर फिर भी मैं तुम्हें बता दूं, अगर वहाँ पर तुम्हारी सोल डैमेज हुई तो तुम यहाँ मर सकते हो, पर अगर तुम्हें ट्रायल में कोई प्रॉब्लम हो तो तुम यहाँ अपनी हार भी मान सकते हो, नहीं तो फिर तुम्हें यहाँ गॉड लेवल के लोग भी नहीं बचा सकते हैं। अब यह सुन जैंग इसके लिए वहाँ उसे थैंक यू कहता है और उस पिलर के सामने जाकर खड़ा हो जाता है। तभी उससे एक तेज लाइट बाहर आ जैंग के अंदर से उसकी सोल को बाहर निकाल उसे यहाँ से लेकर जाने लगती है। तभी अब वो गर्ल भी यहाँ से वापस जाने लगती है, पर वो वहाँ कियान को भी सोल पिलर के पास जाता हुआ देख थोड़ा हैरान हो जाती है और सीधा पैलेस मास्टर के पास पहुँच उनसे वहाँ कहती है कि मैंने कियान को अभी जैंग वाले ट्रायल में जाते हुए देखा, पर जहाँ तक मुझे पता है कि जरूर जैंग और कियान के बीच में किसी तरह की दुश्मनी है, इसलिए मुझे डर है कि कियान ट्रायल के बीच में जैंग को वहाँ जान से मारने की अपनी पूरी कोशिश करेगा। अब यह सुन पैलेस मास्टर कहती है कि तुमने कभी लाइफ एंड डेथ की सिचुएशन को देखा है? इस पर वो गर्ल कहती है कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ कभी नहीं देखा। पर तभी इधर कियान भी सोल ट्रायल के पिलर के पास पहुंचकर अपनी सोल को भी उसी ट्रायल के अंदर भेज देता है। तभी यह देखते हुए पैलेस मास्टर वहाँ कहती है कि जिस तरह की जैंग की पावर्स हैं, हमें बस उसे यहाँ गाइड करने की जरूरत है, क्योंकि अगर वो यहाँ अपने रास्ते में आने वाले सभी मुश्किलों का सामना कर लेता है तो वो एक ना एक दिन जरूर यहाँ इस दुनिया का लीडर बन जाएगा। अब यह सुन वो गर्ल वहाँ कहती है कि इस दुनिया का लीडर बनने का मतलब यह है कि वो लास्ट में इस दुनिया का मास्टर या फिर एक गॉड बन जाएगा। अब यह सुन पैलेस मास्टर कहती है कि हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है कि जैंग का भाग्य ऐसा ही लिखा गया है। तभी अब हम सोल ट्रायल के अंदर का सीन देखते हैं, जहाँ बीचों बीच वो बीस्ट वहाँ चारों तरफ से जंजीरों से बंधा हुआ होता है। साथ ही इस ट्रायल में काफी सारे लेवल्स होते हैं और हर एक लेवल पर ऑयल लैंप्स लगे हुए होते हैं जो उस बीस्ट के अटैक से बचाने का काम किया करते हैं। पर तभी इतने में ही हम वहाँ देखते हैं कि जैंग की सोल यहाँ लेवल वन पर पहुँच चुकी होती है, पर उसके आते ही वो खतरनाक बीस्ट सीधा जैंग की सोल के ऊपर अटैक कर उसे यहाँ घायल कर देता है, जिस वजह से जैंग को यहाँ काफी ज्यादा दर्द भी हो रहा होता है। पर तभी जैंग का अजोरा ड्रैगन जैंग के कॉन्शियस माइंड के अंदर उसे वहाँ बता रहा होता है कि तुम यहाँ अपनी सोल को हील करने के लिए अपनी सोल पावर का यूज करो। अब यह सुनते ही जैंग वहाँ तुरंत ही अपनी सोल पावर की मदद से अपनी सोल बॉडी को वहाँ हील करने लगता है, जहाँ उसे उस अटैक की वजह से ऐसा महसूस होता है कि इस वजह से उसकी सोल पावर यहाँ थोड़ी इम्प्रूव हो गई है। पर तभी इधर अचानक से वो बीस्ट वहाँ फिर से जैंग के ऊपर कुछ सोल अटैक लॉन्च कर देता है, जिस वजह से जैंग वहाँ फिर से घायल हो जाता है और उसे वहाँ काफी ज्यादा दर्द भी हो रहा होता है। इसलिए जैंग वहाँ कहता है कि इसकी अटैक तो यहाँ काफी ज्यादा खतरनाक है। अब इतना कहते ही वो वहाँ फिर से अपनी सोल को हील करने में लग जाता है और कहता है कि सोल कल्टीवेशन की यह मेथड बॉडी कल्टीवेशन की ही तरह है, जिसमें मेरी सोल जितनी ही ज्यादा डैमेज होगी तो वो रिकवर होने पर उतनी ही ज्यादा पावरफुल हो जाएगी। तभी अब जैंग के कॉन्शियस माइंड के अंदर जैंग का अजोरा ड्रैगन उस सोल बीस्ट को सेंस कर कहता है कि मैं उस बीस्ट को खाना चाहता हूँ, क्योंकि उसे खाने के बाद शायद मेरा भाई रेड ड्रैगन भी यहाँ पर होश में आ जाए। इसलिए जैंग तुम यहाँ किसी तरह से यिन और यान बैरियर को तोड़ने की कोशिश करो ताकि वो सोल बीस्ट यहाँ पर आजाद हो जाए और मैं उसे यहाँ पर सही मौका देख खा सकूं। तभी यह सुनते ही जैंग यहाँ से जैसे ही आगे बढ़ने की कोशिश करता है, वैसे ही वो बीस्ट वहाँ फिर से जैंग के ऊपर अटैक पर अटैक कर उसे यहाँ से आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करने लगता है। अब यह देख जैंग अपने अजोरा ड्रैगन से पूछते हुए कहता है कि अब मैं यहाँ पर क्या करूँ, जिस पर अजोरा ड्रैगन कहता है कि तुम बस यहाँ किसी तरह से सिक्स फ्लोर तक जाने की कोशिश करो। पर तभी अब हम इधर देखते हैं कि कियान की सोल भी अब यहाँ पर पहुँच चुकी होती है, जहाँ उसके यहाँ पर आते ही वो बीस्ट वहाँ उस पर भी अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है। पर तभी हमें यहाँ पर पता चलता है कि कियान की सोल तो यहाँ इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कि लेवल वन की अटैक्स उस पर कुछ खास असर नहीं कर पा रही है, इसलिए वो वहाँ सीधा जैंग पर ही अटैक करने को यहाँ से आगे बढ़ जाता है। पर जैसे ही जैंग वहाँ कियान के अटैक को डॉज करता है, वैसे ही उसे उस बीस्ट के कई सारे अटैक्स लग जाते हैं, पर उन्हीं अटैक्स को कियान वहाँ काफी अच्छी तरह से संभाल रहा होता है। अब यह देख जैंग वहाँ सोचने लगता है कि कियान की सोल पावर तो काफी ज्यादा अच्छी है। तभी अब कियान जैंग को वहाँ बताते हुए कहता है कि मेरे फादर ने किसी सीक्रेट टेक्निक का यूज कर मेरी सोल को रिफाइन किया है, इसलिए मैं यहाँ बैटल सोल रियल में काफी आसानी से पहुँच सकता हूँ। अब इतना कहते ही वो वहाँ सीधा जैंग के ऊपर अटैक कर देता है और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.